क्या आप भी अपने दिन के शुरुआत चाई या कॉफी से करते हैं और फिर पूरे दिन लो फील करते हैं खाली पे चाई पीकर एसिडिती हो रही है, शुगर बढ़ रहा है भाई ये तो होगा ही न जब आप दिन के शुरुआत गलत चीज से करोगे तो हेल्थ पर नेगेटिव एफेक्ट ज़रूर आएगा तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हुए कैसी हेल्दी मॉर्निंग रिंग के बारे में जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसके हैं धेर सारे फाइदी तो चलिए जानते हैं वेल हलो एवरीवन मैं हुदशा और आप देख रहे हैं हरवाज 24 तोलसी की तरह ही हमारे किचिन गार्डन में कई ऐसे हर्ब्स होते हैं जिसका इस्तमाल हमारे लाइफ में गेम चेंजर साबित हो सकता है इनही में से एक है कड़ी पता स्वाज के साथ साथ डाइजेशन में सुधार करने के लिए खाना पकाते समय इस एक में इंग्रीडियन्ट की तरह इस्तमाल किया जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि सुबह सुबह खाली पेट जो आपकी बोडी को इंस्टेंट एनरजी देते हैं इसलिए सुबह सुबह इसको पीने से आप फूरा दिन एनरजेटिक रहेंगे ये बालो के रोम को मजबूत करता है बालो की ग्रोथ को बढ़ावा देता है समय से पहले सफेध होने से रोपता है और स्कैल्प को भी पोशन देता है जिससे आपके बाल और चमकदार बनते हैं और मजबूत होते हैं आज कल के लाइफस्टाइल में स्ट्रेस होना काफी आम है तो कड़ी पत्ता आपके स्ट्रेस को भी कम कर सकता है कड़ी पत्ते का पानी पीने से मास पेशियों और नसों को आराम मिलता है जिससे मन और दिमाग को शांती मिलती है इससे स्ट्रेस कम होता है तो आप कड़ी पत्ते का पानी जरूर पीए स्ट्रेस के साथ साथ ये आपके वेट को भी कम कर देता है ये पानी शरीर से टॉक्सिन्स को रिमूब करता है और बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद करता है जिससे आपका वजन कम होता है इससे शरीर में जमा हुआ फैट पिगल कर कम होने लगता है और आपका वेट लॉस हो चाता है कड़ी पते में आंटि ऑक्सिडेंट भरपूर होते हैं जो कॉलिस्टरॉल को कम करते हैं और शरीर में LDL यानि की बुरे कॉलिस्टरॉल को बढ़ने से रोगते हैं इन पत्तों का पानी पीने पर शरीर में अच्छा कॉलिस्टरॉल बढ़ने में मदद नती है तो अगर आपक आपको इसकी दिक्टत है तो इसका पानी ज़रूर की है। तो चलिए अप जान लेते हैं चुक कैसे बनाना य को बनाना बहुत ही आसान है देख य है बस एक मुठ्धी करव पटा ले और इसे गर्म पानी भीगों दे और फिर इसको चान लें हाला कि कड़ी पत्ते के पानी के बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन साथ ही इसके कुछ मामूली नुकसान भी है इससे आपको gastric issues या allergy हो सकती है इसलिए इसको limited amount में ही ले और अगर आपको ये सूप नहीं करता तो इसको लेना avoid करें अगर आपको ये information पसंद आया हो तो इसको जरूर प्राइ करें healthy रहें और ऐसे ही informative tips और videos के लिए हमारे चानल को subscribe करना ना भूलें